दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। आज हम आपको बताएंगे बी आर चोपड़ा द्वारा बनाए गए महाभारत के कलाकारों के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे महाभारत में कृष्ण बने नीतीश भारद्वाज। उस समय उनकी आयु 24 वर्ष थी, आज उनकी आयु 60 वर्ष हो चुकी है। नंबर दो, पंकज धीर ने महाभारत में महारथी कर्ण की भूमिका निभाई थी। उस समय उनकी उम्र 30 साल थी, जबकि आज पंकज धीर चौंसठ साल के हो गए हैं और अभी भी टीवी धारावाहिकों में काम कर रहे हैं। नंबर तीन, रूपा गांगुली। रूपा ने महाभारत में द्रौपदी की भूमिका निभाई थी। उस समय में बहुत ही सुंदर दिखती थी। उस समय उनकी उम्र 22 साल की थी, अब उनकी उम्र छप्पन साल हो चुकी है और आज भी भी उतनी ही सुंदर लगती है। नंबर चार, प्रवीण कुमार सोबती ने महाभारत में भीम की भूमिका निभाई थी। प्रवीण जी का निधन हो चुका है। प्रवीण जी की आयु उस समय 40 बरस थी। नंबर पाँच, फिरोज खान ने अर्जुन की भूमिका निभाई थी। उस समय वह 25 साल के थे, आज वे 60 साल के हो चुके हैं। नंबर छः, सुरेंद्र पाल ने महाभारत में द्रोणाचार्य की भूमिका निभाई थी। उनकी उस समय उम्र 35 बरस की थी, आज वे 70 वर्ष के हो गए हैं। नंबर सात, मयूरेश राज ने समय अभिमन्यु की भूमिका निभाई थी और उन्होंने उस भूमिका को बहुत ही अच्छे से निभाकर अमर कर दिया था। नंबर आठ, किरण जुनेजा ने महाभारत में माता गंगा की भूमिका निभाई थी। वे बहुत सुंदर थी। उस समय उनकी उम्र 21 साल थी, अब उन उम्र 55 साल हो चुकी है। नंबर नौ पर हैं रेणुका इसरानी। इन्होंने महाभारत में गांधारी की भूमिका निभाई थी। नंबर दस पर हैं चन्ना रूपारेल। इन्होंने महाभारत में रुक्मणी की भूमिका निभाई थी। उनकी उम्र उस समय 20 साल थी, जबकि आज भी 55 साल की हो चुकी है। हम सबसे अंत में बात करेंगे माता कुंती की। माता कुंती की भूमिका नाजनीन ने निभाई थी। नाजनीन उस समय फिल्मों धारावाहिकों में काम कर रही थी और उनके कुछ ऐसे फोटो प्राप्त होते हैं जो उन्हें खुले विचार वाली महिला साबित करते हैं।